हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं को अंजाम देने की कोशिश की मंदर के मुखे द्वार का ताला तोड़ कर दान पात्र भंडारा को बाहर निकाला और तोड़ने की नाकाम कोशिश की दान पातर के भारी भर कम वजन को देखते हुए करीब तीन चार लोग चोर की गैंग में हो सकते हैं ऐसी आशंका और संभावना गरामेनों ने चताई क्योंकि एक तो लोगों से इतना वजन नहीं उठ सकता ताती मंदिर के दान पातर तोड़ने का भी किया प्रयास लेकिन उन्हें सकता नहीं मिले गुरवार सुबा पुजारी देविलाल माली हमेशा की तरह गुरवार सुबा पूजा करने गया तो मंदिर के मुख्य द्वार के ताले तूटे हुए मिले और दान पात्र को अपनी जगा से हट कर बाहर लाया और तोड ने की कोशिश की मगर तूटा नहीं पुजारी ने चोरी होने की सूचना ग्रामिनों को दी, सूचना पर ग्रामिन पुलिस में एकतरित हुए और चोरी होने की सूचना कारंदरे पुलिस को दी, सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची और मौका मुआयना किया ग्रामिनों ने जल्द छोर को पकड़ने की मांग करते हूँ बतायığı कि पूर्व में भी यहां छोरी की वारदात हो चुकी है और छोर पुलिस की हाथ से दूर है साथी पुलिस के देरी पर आने के कारण सोशल मीडिया में ग्रामनों नाराजगी जाहिर कर कालंदरी पुलिस के उदासीन रवये पर और संतोश व्यक्त किया है पिछले दिनों कालंदरी समेट सिलोया और मामावली में भी सिल सिलेवार चोरी की वारदात हो चुकी है जागरोप टेविकी कालंदरी से सुदेश जुगनों की रिपोर्ट